अगर बक्री को कुट्टा काट लेता है तो तुरंत परपाव से जहां कुट्टे ने काटा है ने वहाँ पर मिर्ची मिर्ची पाउडर को पाणा मर जाने के बाद दूसरी बक्री का दूद फिलाते हैं तो वह बक्री काफी दिनों फेले बच्चे दे हुई है उस काट ले तो कहीं अत्वात इलाज के इना मन समझाओ तो अगर बक्री को कुट्टा काट लेता है तो तुरंत परपाव से जहां कुट्टे ने काटा है ने वहाँ पर मिर्ची मिर्ची पाउडर को पाणी में गोड़ के और ओपैस्ट बनाके लगा दो और यह शुक्य पुट्टे का पुईजन होता है तोड़ा कम हो जाता है कि टनु खतम हो जाते हैं और दूसरी बात जो ये हमारे यहां राजस्तान में एक आक करके पेड़ होता है फोदा होता है उनकी लखड़ी गरम करके उनसे दाग दो तो वह गाव भी जल्दी शूक जाता है और गाव ग बप्चान नहीं विखेगा बच्छार नहीं लेकिन महा मर जाने के वाद बख्री बख्रीका दूड बख्रीक दिना फेले बचे देए हुई है उस बकरी को डाइट वाइट देने की वज़े से उसमें थोड़ी मतलब फेट की मातरा ज्यादा होती है और कैल्सियम की कमी होती है वह दूद जपेट में जाता है तो उनको दस्त लगने के चांस रहते हैं इनके लिए इक टेरा मैशीन करके भी आती है जिसको मेडिसन नाम है उसका ओक्सी टेटर साइकलिन वह एक एमल लेके उसमें चारे में दूद मिला दू बकरी का वह पांस मिला के अच्छे को मिला दूर्स से विदस्त ठीक हो सकती है और एक मेडिशन की दवा आती है अपने हुमन मेडिकल पे उसका नाम है ओफलोक्षाशिन एंड ओमिड़ाजोल वह आधी टेबलेट दूद में गोल करके भी आप पिला सकते हैं तुरंत परभाव से उनकी दस्त रुख जाएगी जैसे इद का बगरा त्यार करा या चाहिए ब्रीडर त्यार करो उनको बजन बढ़ाउन खातर सपेशल फीड के दे एक तो भी नॉर्मल जैसे आपी खिला हां सुखो चारो बगेरा एक सपेशल फीड हो कोई इद के बगरे त्यार करने के लिए कम से कम दो दानत बगरा हो उसको खर्षी करवा दो दो दान से छोटा बगरा करणवाने में थोड़ी दिकत रहती है और वो ग्रोथ भी कम करता है खर्षी हो जाने के बाद उस बगरे को दिन में दो ही टाइम खाना देना है और टाइम उ चार पांस तरह का आइटम अलग अलग तोड़ा तोड़ा खिलाना जो अपने एरिय में लोकल एरिय में जो भुषा मिल रहा है दलन का भुषा गवार का लेलो मुंग का लेलो मुंग पली का लेलो उड़ित का मशूर का शोयाबीन का जो भी अपने एरिय में मिल रहा है उस भ पूशा को थोड़ा थोड़ा करके जैसे 500 ग्राम एक टाइम का उनकी डाइट है चारे की तो पांच आइटम शो शो ग्राम चेंज करकर के खिलाओ तो वह पांशो ग्राम की जगह आठ सो ग्राम तक चारा खा लेगा एक टाइम में और शात में उनको पास दिन का तर दिन का मिट्टी खाना शुरू कर देंढ़ें फेट में कोईे प्रोबलम होती है पेट में कीडे पड़ जाने की वज़े से वह मिट्टी खाने सुरू कर देते हैं तो इसके लिए तो आप बताओ के विलाज है। टेरा मशीन इज पावोग नहीं कहा थे उप्रके पुडिरमेशन ऐना जी तक भाए है। दोची को नहीं को फोड़ी होती है। प्चागा निजब घुवर जाहे। इन्जेक्शन आया करें शाबून आया करें शाबून आया करें बहुत रिप्यान माईने एंटी टेटमास होल नाम साओं है जून तो हाव चोटा रत पड़े ही को आने और चारो चर्व लागो चोटे बच्वों में जूं की रोगताम के लिए बकरी जब भी बच्चा देती ह बगरी के बच्चे को शाब करके और तीन-चार गंटे बगरी के सामने रखो वो चाट लेती है उसके बाद में डिटोल लगा के बच्चे को छोड़ दो ग्राव जुट्वड लिए उसके ऊपर तोड़ा तोड़ा तेल लगाते नैसे मालिस करदो डिटोल की श्माइल से बच्चे के उपर जो बकरी का मेला गंदगी उतिया उसकी गंदगी अब लोग तो आज से खेंच में तोड़ते हैं उगली में आटी लेगा कि खेंच के तोड़ते हैं ग्लेड से काच सकते हो नहींदке पुराना लोगा आइटम नहीं लेना है तो आप गठी का डौरा लेकर तीन आंगल छेथियों हुंडियों ज्यादा काड़ टाइट बांद आते दो अधिनाव कटके नेचा पड़ता है आप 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 जैसे ये पी पी आरो रिटी दे हैं इनका बारंबे बताओ कुछ इसमें तो सब यूटूब के लोग याण के आगे कोई देखो बक्री की अगर प्रेगनेंट अवस्तामी डाइट बढ़िया तो तो दूध की कमी आती नहीं जाए अडर छोटा हो या बढ़ाओ कुछ बग्रियों के अडर होते हैं लेकिन दूद की केपसिट यूश में होती है अनाज जरूरी है बग्री को 400-500 गराम अनाज तक खिला सकते हो परड़े और अनाज खाएगा तो दूद होगा गास फूश कितना भी खिला तो दूद नहीं बढ़ेगा गुड़ दे सकते हो अ और अगर मिल रहा है तो कोटन शीट जिसको विनोड़ा बोलता है कपाश लो दो तूद बज्याई और अनाज के बिना या तो ला रहा है डाइट नहीं तो दूद नहीं आवे अब मोल लिया बग्री तो ला में ती तो डिलीवरी होना के बाद देने पुटाने पहले विश अच्छे शाद दिन बाद में देदो फले और और घल गोटू बिमारी हो है मैं नमक की आयोडेन की कमी से होती है उसमें थोड़ा चारे में नमक मिला के खिलाये कर ने नमक को वाज से डड़ो भी दरक्ष का आपने ड़ो भी रिक्ष का हां उसने साथ यह को शादो नमक है वो भी आपां चारे में मिलार डाल शका वो डली फारम बचा जैसे आपने श्वाद अनुशार अपनी रोटी में नमक डालते हैं न वैसे चारे में तोड़ाशा डाल दे गरो है युदिन की कमें दूर हो जाई है और जैसे कई बकरी लकव बगरा मार जाए है उसको भी लाज नहीं है उसका में बता Nieto, जिसका इलाज मेरे पास है वो बता रहा हूं खईशाए होता है कि बकरी खाना खाती है जुगली करती ही तो आपने जीव एक तरफ बार निकाल नकाडा के रखती है और जुगली का समान 50 पर सेंट बहार गिरता रहता है मूह में से वह ता जीव का लगबा उसके लिए आप जैसे ये लक्षन आपको समझ में आवे तो लशन की चार-पांच कड़ी छोल के बारी कूट के पैस्ट करके उसकी जबान के उपर लगा जो वो पेट में जवे या नहीं जवे कोई मतलब नी जबान के उपर लशन लगने के बाद उनका जो करो भुकार की टेबलेट दे सकते हो शुरुवाती में अगर जादा है तो उसको इंजेक्शन लगा है डोक्टर शन नबुला की लाज पर तो बुरे दवाई मिल जाती है और बक्री भार्माम जैसे चौमासम मत्षर हो जाएं जादा उनको कही लाज करा है मत्षर को होते है कि अगर उसका पूरा इलाज करेंगे तो बक्री की किमत के बराबर उसका इलाज में लग जाएंगे फिर बक्री पालन एसे ही फैल होता है गाड़ी तो है शाट अजार की शितर हजार का इंजन डलवा दिया उपर महेंगी बढ़ जाती हो जैसे कई बगरियां का मतलब बार बार दस्त हो जाए है पी इलाज करते हैं एक बार डीवार्मिंग कर दो अगर जद्धा दस्तोरी तो डीवार्मिंग के दवा मत्वार नुक्षान होगा उनको पानी के अंदर हिंग मिला के पिलाया करो पेट यह बाड़ पड़ा यह पी इंग्यों जला कर उशको बार इपीश दे तरह मसीन से न्वार से बार इस पीश कर दो तीन देन सूबह साम दो एक लिए थम खत्म हो जाए इस व पर जला कर एक दम काला जला करके मसीन से बार ए